बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। physics class ten में चैप्टर नंबर fifteen है current Electricity. इसका आज हम section C करेंगे न्यूमेरिकल्स का। न्यूमेरिकल नंबर वन है, when the current in a pocket calculator is point triple zero two ampere, how much charge flows every minute. देखिए एक पॉकेट कैलकुलेटर है, उसके अंदर कितने एम्पेयर का करंट है, point triple zero two ampere का। इन्होंने पूछा है ये बताएं अगर इतना करंट है तो ये बताएं कितना चार्ज एक मिनट में उसके अंदर फ्लो करता है। एवरी मिनट का मतलब है एक मिनट में। डेटा बना लेते हैं हम। डेटा हमारे पास क्या है, करंट यानी C is equals to point triple zero two ampere, ठीक है, इतना एम्पेयर का करंट गुजर रहा है कैलकुलेटर से, और कितने टाइम तक गुजर रहा है, वन मिनट तक, वन मिनट तक गुजर रहा है। इसको सेकंड में कन्वर्ट करें, एक मिनट में कितने सेकंड होते हैं, सिक्सटी सेकंड्स हम लिख देते हैं, ठीक है, सिक्सटी एस लिख दिया। उसके बाद जो है चार्ज हमें इन्होंने कहा फाइंड करें कि उसके अंदर कितना चार्ज है, यानी कि अगर सिक्सटी सेकंड तक point triple zero two ampere current गुजरा है तो चार्ज कितना होगा। तो हमें क्यों फाइंड करना है, हमने पढ़ा है कि करंट जो है वो बराबर होता है चार्ज को अगर हम टाइम से डिवाइड करते हैं तो करंट आ जाता है। तो हमें जो है चार्ज फाइंड करना है, तो हम चार्ज को यहीं छोड़ देते हैं, टाइम को इधर ले जाते हैं। पहले हम इसको लिखते हैं C will be equals to Q divided by T, charge divided by time, Q divided by T. अब हमें क्यू फाइंड करना है, क्यू को हम यहीं छोड़ देते हैं और टी को इधर ले जाते हैं, यहाँ डिवाइड हो रहा है, सी के पास जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा। वैल्यू सब्सटीट्यूट करते हैं, सी की वैल्यू क्या है हमारे पास, पॉइंट ट्रिपल ज़ीरो टू, और टाइम कितना है हमारे पास, sixty second. Point triple zero two को सिक्सटी से मल्टीप्लाई करते हैं, हमारे पास आंसर आता है पॉइंट ज़ीरो वन टू। ये हमारा कूलूम में आंसर आ गया। लेकिन हम बुक में आंसर देखते हैं, ये हमारा सी में या कूलूम में आया है, आंसर जो है वो एम सी यानी कि मिली कूलूम में है। तो इसको हम कन्वर्ट करेंगे मिली के अंदर, किस तरह, मल्टीप्लाई बाय कर देंगे टेन की पावर थ्री। हम लिखते हैं Q is equals to point zero one two multiply by ten की पावर थ्री, थाउजेंड से मल्टीप्लाई करा है, सही है। या फिर यूँ समझ लें कि पॉइंट को थ्री डिजिट आगे लेके जाएंगे। जब हम इसका ये पॉइंट को थ्री डिजिट आगे लेके जाएंगे, या आप ऐसा करें कि पॉइंट ज़ीरो वन टू को आप ये टेन की पावर थ्री का मतलब है थाउजेंड, थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दें तो आपके पास आंसर आ जाएगा twelve milli coulomb, twelve M C, ठीक है। इस तरह भी करके देख सकते हैं, और चाहें तो पॉइंट को थ्री डिजिट आगे ले जाएं तो टेन की पावर थ्री ख़त्म हो जाएगा और सीधा सीधा ट्वेल्व आ जाएगा हमारे पास। दोनों ही मेथड हैं, ठीक है। ये हमारे पास इसका आंसर आ गया, हमारे पास इसका आंसर आ गया और बुक से बिल्कुल मैच आंसर है। सेकंड न्यूमेरिकल है हमारे पास, calculate the amount of current that an electric heater uses to heat a room in five minute if the charge is twenty one hundred coulomb. इसका डेटा बना लेते हैं हम। टाइम हमारे पास कितना है और चार्ज कितना गुजर रहा है और फाइंड हमें क्या करना है। तो हमें जो है अमाउंट ऑफ करंट इसमें फाइंड करनी है, और इन्होंने कहा है चार्ज कितना गुजर रहा है, twenty one hundred coulomb charge है, ठीक है। कितना है charge, twenty one hundred कूलम चार्ज है, तो कितने टाइम तक गुजर रहा है, फाइव मिनट तक गुजर रहा है। फाइव मिनट फाइव मिनट को जाहिर सी बात है हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा और करंट हमें फाइंड करना है। इन्होंने कहा है कि अगर twenty one hundred coulomb charge five minute तक जो पास हो रहा है तो आप बताएं कितना करंट फ्लो हो रहा है। फाइव मिनट को पहले हम कन्वर्ट करते हैं सेकंड में, फाइव मिनट है, मिनट से सेकंड में जाना है तो हम सिक्सटी से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि एक मिनट में सिक्सटी सेकंड होते हैं। फाइव मल्टीप्लाई बाय सिक्सटी कितना हो जाएगा, थ्री हंड्रेड सेकेंड। ठीक है, ये सेकंड में कन्वर्ट हो गया हमारे पास। Current is equals to charge divided by time, वही वाली जो हमने ऊपर फर्स्ट क्वेश्चन में की थी। अब इसमें हमें करंट ही फाइंड करना है, यानी C will be equals to Q divided by T करेंगे। वैल्यू सब्सटीट्यूट करते हैं, क्यू की वैल्यू हमारे पास क्या है, ट्वेंटी वन हंड्रेड। बहुत ही ईजी से न्यूमेरिकल है, बहुत ही ईजी से। इसको टाइम से डिवाइड करना है, टाइम हमारे पास है थ्री हंड्रेड सेकेंड। दोनों जीरो से दोनों जीरो काट दीजिए, ट्वेंटी वन अपॉन थ्री आ गया, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, सेवन एम्पेयर हमारे पास इसका आंसर आ गया। सॉल्व हो गया हमारा क्वेश्चन, बहुत ईजी से दोनों क्वेश्चन थे। क्वेश्चन नंबर थ्री हमारे पास, a potential difference of ninety volt exist between two points. दो पॉइंट्स हैं, उनके दरमियान पोटेंशियल डिफरेंस है नाइन्टी वोल्ट का। The amount of work done when an unknown charge is moved between the points is four fifty joule. तो ये जो दोनों पॉइंट्स हैं इनके दरमियान में एक अननोन चार्ज को मूव करा है, दोनों चार्ज के अलावा किसी अननोन चार्ज को मूव करा है और उस पर वर्क डन हुआ है four hundred and fifty joule. Determine the charge amount. तो आपने ये बताना है वो जो चार्ज है उसका कितना अमाउंट है, जो चार्ज जिस चार्ज को मूव किया है उस पर कितना चार्ज अमाउंट है। डेटा बनाते हैं इसका हम। पोटेंशियल डिफरेंस हमें कितना गिवन है, नाइन्टी वोल्ट है। वर्क डन कितना किया उस चार्ज को, जो अननोन चार्ज को मूव करा, फोर फिफ्टी जूल का वर्क डन करा है। ठीक है, W will be equals to four fifty joule और पोटेंशियल डिफरेंस को हम लिखते हैं delta V will be equals to ninety volt. देखिए सबके साथ आपने यूनिट भी ऐड करने हैं यहाँ पर डेटा में, और एक तो डेटा में आने चाहिए यूनिट, दूसरा आंसर में आने चाहिए। चार्ज यानी क्यू आपको फाइंड करना है कि कितना चार्ज होगा। दो चार्ज थे कोई, उन उन चार्ज के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस नाइन्टी वोल्ट था और उसमें एक अननोन चार्ज को मूव करा है, उस अननोन चार्ज को आपकी क्वांटिटी फाइंड करनी है और उस पर वर्क डन हुआ है फोर फिफ्टी जूल। तो हमने लिखा potential difference is equals to work done divided by charge, यानी delta V will be equals to W upon Q. हमें फाइंड इसमें करना है क्यू, क्यू को इधर ले जाएँ और डेल्टा we को इधर ले आएँ, तो Q will be equals to W upon delta V. ठीक है, ये तो अब आपको आता होगा ना किस तरह करते हैं। क्यू को फाइंड करना है, क्यू को अकेला करेंगे ना हम, क्यू को इधर ले जाएंगे और डेल्टा we को इधर ले आएंगे। Q will be equals to W upon delta V हो गया हमारे पास। अब हम निकालते हैं Q is equals to W की वैल्यू हमारे पास कितनी है, फोर फिफ्टी जूल। इसमें यहाँ पे जब हम ये वैल्यू सब्सटीट्यूट कर रहे हैं इसमें यहाँ यूनिट लिखने की ज़रूरत नहीं होती। डेल्टा we है नाइन्टी, फोर फिफ्टी को आप नाइन्टी से कैसे डिवाइड करेंगे, ज़ीरो से ज़ीरो काट दें, नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव आ जाएगा आपके पास। ये आपके पास आ गया फाइव कूलम, ये आपका आंसर आ गया। बहुत ही ईजी सा क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर थ्री भी बहुत ईजी था। क्वेश्चन नंबर फोर है हमारे पास, calculate the potential difference between two point A and B. दो पॉइंट है हमारे पास, एक ए है एक बी है, उनके दरमियान हमने पोटेंशियल डिफरेंस को फाइंड करना है। If takes nine into ten की power minus four joule of external work to move a charge of positive nine microcoulomb from A to B. देखिए दो चार्ज है हमारे पास, ए और बी हैं, तो उनमें से किसी एक चार्ज को जो है इन्होंने मूव करा है, वर्क डन करा है, और उसको जो मूव करा है वो चार्ज, उस पर कितना कोलोम चार्ज है, उस पर चार्ज है plus nine micro coulomb. Plus nine का मतलब है प्रोटॉन है, वरना माइनस होता तो इलेक्ट्रॉन होता। तो इसमें पॉजिटिव चार्ज को उन्होंने मूव करा है और उसका उसके ऊपर चार्ज कितना है, प्लस नाइन माइक्रो कोलोम, और उस पर वर्क डन कितना किया उन्होंने, नाइन इंटू टेन की पावर माइनस फोर जूल। ये डब्ल्यू है हमारे पास और ये चार्ज है हमारे पास, और हमें पोटेंशियल डिफरेंस इसमें फाइंड करना है। न्यूमेरिकल नंबर फोर हम कर रहे हैं, डेटा बनाते हैं। पोटेंशियल डिफरेंस हमें जो है फाइंड करना है। डेल्टा we कितना होगा ये हम फाइंड करेंगे। वर्क डन उस पर, उस चार्ज को जो पॉजिटिव चार्ज को जो मूव करा है या प्रोटॉन को जो मूव करा है उस पर वर्क डन करा है नाइन इंटू टेन की पावर माइनस फोर जूल, और चार्ज कितना है plus nine micro coulomb. Micro coulomb है, इसको कोलोम में कन्वर्ट करेंगे हम, तो ज़ाहिर है माइक्रो जो है छोटा होता है, हम बड़े में जा रहे हैं तो हम क्या करेंगे, यानी कि हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे टेन की पावर माइनस सिक्स से। आपको पता है जब भी हम छोटे से बड़े में आते हैं तो हमेशा जब हम टेन की पावर जो लेते हैं फिर वो माइनस में लेते हैं। ये किस तरह से कन्वर्ट होता है, इसकी इंटर कन्वर्जन मैंने आपको बहुत अच्छी तरह से यूनिट नंबर ट्वेल्व यानी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम के न्यूमेरिकल में सिखाया है। तो अगर आपने नहीं सीखा तो आप उस वीडियो को भी देख लीजिएगा, और उसके लिए आप जो है प्लेलिस्ट में अगर आप जाएंगे तो ईजीली आपको मिल जाएगा। classic tution में physics class ten की प्लेलिस्ट में आप देखिएगा तो आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम के न्यूमेरिकल मिल जाएंगे। उसमें से आप ये बहुत ईजीली सीख सकते हैं कि कन्वर्ट कैसे होते हैं। उसमें मैंने बहुत अच्छी तरह एक्सप्लेन करा था सारा कि किस तरह कन्वर्जन करते हैं हम। तो ठीक है, अब माइक्रो कोलोम से हम आए हैं कोलोम के अंदर, तो हमने इसको मल्टीप्लाई बाय टेन की पावर माइनस सिक्स कर दिया। माइक्रो था इसलिए टेन की पावर माइनस सिक्स आया। अब हमें फाइंड क्या करना है, potential difference. Potential difference is equals to work done divided by charge. तो delta V will be equals to W upon Q हो जाएगा। डेल्टा we हमें फाइंड करना है। डब्ल्यू हमारे पास कितना है, नाइन इंटू टेन की पावर माइनस फोर जूल, और चार्ज कितना है हमारे पास, नाइन इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स। नाइन से नाइन को काट देते हैं हम, ऊपर हमारे पास सिर्फ रह जाएगा वन, और ये जो टेन की पावर माइनस फोर है हमारे पास, टेन की पावर माइनस सिक्स ऊपर चला जाएगा, कितना हो जाएगा, प्लस सिक्स हो जाएगा। अब ये जो टेन की पावर प्लस सिक्स में से माइनस फोर माइनस कर दें तो हमारे पास क्या आ जाएगा, वन मल्टीप्लाई बाय टेन की पावर प्लस सिक्स में से फोर निकाल दिया, प्लस टू आ जाएगा। ठीक है, अब टेन की पावर टू का मतलब क्या होता है, हंड्रेड, सही है, तो हमने इसकी जगह पे हंड्रेड लिख दिया। टेन की पावर प्लस टू का मतलब क्या होता है, हंड्रेड होता है। हंड्रेड को वन से मल्टीप्लाई करा, हंड्रेड आ गया। पोटेंशियल डिफरेंस कितना है हमारे पास, हंड्रेड वोल्ट, ये इसका आंसर है। हमारा जो है क्वेश्चन नंबर फोर भी कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारे पास, the potential difference applied to a portable radio terminal is six volt. तो एक रेडियो टर्मिनल है, उसके ऊपर पोटेंशियल डिफरेंस, उसका पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, सिक्स वोल्ट है। Determine the resistance of the radio, आपने रेडियो की रेजिस्टेंस फाइंड करनी है। When a current of twenty milli ampere flows through it, अगर ट्वेंटी मिली एम्पियर का करंट उसमें से गुजर रहा है, करंट हमें एम्पियर में नहीं दिया, मिली एम्पियर में दिया है। ठीक है, अब हम इसका डेटा बना लेते हैं। पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, सिक्स वोल्ट, हम लिखते हैं इसमें सिक्स पॉइंट ज़ीरो वोल्ट, जिस तरह गिवन है उसी तरह लिख लिया। रेजिस्टेंस कितनी है हमें फाइंड करनी है, रेजिस्टेंस यानी आर हमें फाइंड करना है। करंट इतना फ्लो हो रहा है, करंट है I is equals to हमारे पास twenty milli ampere. Milli ampere को हम एम्पियर में कन्वर्ट करेंगे, मिली छोटा होता है बड़े में जाना है, तो हम ट्वेंटी को मल्टीप्लाई करेंगे टेन की पावर माइनस थ्री से, क्योंकि हम मिली एम्पियर से एम्पियर में जा रहे हैं। ठीक है, टेन की पावर माइनस थ्री का मतलब क्या है, हम इसको थाउजेंड से डिवाइड कर रहे हैं। तो क्योंकि इस तरह करना ज़्यादा आसान होता है इसलिए हम डिवाइड करके भी कर सकते हैं। आप चाहें तो ट्वेंटी को थाउजेंड से डिवाइड करके पॉइंट में आंसर भी निकाल के लिख सकते हैं। ज़्यादा अच्छा तरीका यही होता है कि हम इसको साइंटिफिक नोटेशन में लिख लें। तो हमें रेजिस्टेंस फाइंड करनी है, resistance is equals to volt divided by current होता है, यानी R will be equals to V upon I। जो हमें वोल्ट या पोटेंशियल डिफरेंस गिवन है इसको हम करंट से डिवाइड करेंगे, हमारे पास आर आ जाएगा। वी कितना है हमारे पास, सिक्स वोल्ट है, और आई कितना है हमारे पास, आई है हमारे पास ट्वेंटी मल्टीप्लाई बाय टेन की पावर माइनस थ्री। जब हम सिक्स को ट्वेंटी से डिवाइड करेंगे हमारे पास आंसर आ जाएगा पॉइंट थ्री। कितना आ जाएगा, पॉइंट थ्री। और ये जो टेन की पावर माइनस थ्री है, नीचे ये है माइनस के पावर के साथ है, ऊपर हम इसको ले जाएंगे, ये बन जाएगा टेन की पावर प्लस थ्री। अब पॉइंट थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे आप टेन की पावर थ्री या थाउजेंड से, पॉइंट थ्री को थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास थ्री हंड्रेड आ जाएगा। एक तरीका ये भी है, एक तरीका ये है कि हम इसका पॉइंट जो है आगे तीन डिजिट आगे ले जाए, तो थ्री के बाद एक तो हो गया, और ठीक है एक डिजिट गया, उसके बाद टू और ये थ्री, थ्री डिजिट आगे चला गया, और ये पॉइंट इसका जो टेन की पावर थ्री है ये ख़त्म हो गई। देखिए मैंने आपको दो मेथड बताए, आप चाहें तो पॉइंट थ्री को थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर लें तब भी थ्री हंड्रेड ही आएगा, और अगर पॉइंट का इसका पॉइंट हम जो है तीन डिजिट आगे ले जाएँ तब भी थ्री हंड्रेड हो जाएगा। ये तो आपको आता होगा ना किस तरह हम पॉइंट को आगे लेके जाते हैं। तो थ्री हंड्रेड हमारे पास ओम्स इसका आंसर आ गया, क्योंकि रेजिस्टेंस का जो यूनिट होता है वो ओम्स होता है, हमने लिखा थ्री हंड्रेड ओम्स की रेजिस्टेंस होगी। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, resistance of four ohm, six ohm and twelve ohm are connected in parallel. तो तीन रेजिस्टेंस है, आर वन है फोर ओम, are to है सिक्स ओम्स और आर थ्री है twelve ohms. Are connected parallel, उनको पैरेलल कनेक्ट किया हुआ है and then connected to six volt E M F source. E M F यानी कि इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स की सोर्स जो है वो कितनी है, सिक्स वोल्ट है। Determine the value of, value मालूम करनी है। इसमें बहुत लेंदी का क्वेश्चन है, इसमें आपको बहुत सारी चीज़ें मालूम करनी है। नंबर वन है the circuit equivalent resistance, यानी कि जो पूरे सर्किट की इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस फाइंड करनी है। Total current flowing through the circuit, पूरे सर्किट में जितना करंट फ्लो है वो फाइंड करना है। और थर्ड है the current flow through each resistance, ये जो तमाम रेजिस्टेंस है इनमें क्योंकि ये पैरेलल कनेक्ट है, इन सब के अंदर अलग अलग करंट की जो होगी क्वांटिटी होगी, तो हमें इनका सबका अलग अलग करंट भी मालूम करना है, यानी I one, I two, I three भी फाइंड करना है। लेंदी क्वेश्चन है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको बहुत अच्छे से समझिएगा और कीजिएगा। इस क्वेश्चन के आने का बहुत चांस है, इसलिए इसको बहुत अच्छे से कीजिएगा। इससे रिलेटेड जो भी आपके पास वर्क एग्जाम्पल हो वो भी ज़रूर कीजिएगा। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट मैं आपको बता दूं कि ये जो हमारे वर्क एग्जाम्पल्स हैं उनमें से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, वो गैर ज़रूरी नहीं होते, बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और उसमें से बहुत सारे क्वेश्चन जो है आते हैं। सेल्फ असेसमेंट पे बच्चे बहुत ज़्यादा जोर दे रहे हैं, हालांकि सेल्फ असेसमेंट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, वो तो सिर्फ इसलिए होता है कि आप एक आध दफ़ा पढ़ लें बस, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होते सेल्फ असेसमेंट। ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो वर्क एग्जाम्पल हैं न्यूमेरिकल की। चलें हम इसको क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। डेटा बना लेते हैं, हमें क्या क्या गिवन है। फर्स्ट रेजिस्टेंस जो हमें गिवन है आर वन, वो कितनी है, फोर ओम। सेकंड रेजिस्टेंस हमें गिवन है R two six ohms, R three है हमारे पास ट्वेल्व ओम्स, ठीक है। ये हमने डेटा बना लिया। और जो हमें ई एम एफ फोर्स है, ई एम एफ की फोर्स, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स कितनी है उसके वोल्टेज, वो है हमारे पास सिक्स वोल्ट, ठीक है जी। उसके बाद हमें फाइंड, सबसे पहला पॉइंट क्या फाइंड करना है, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस यानी आर ई फाइंड करना है। और ये याद रखना है कि ये सर्किट में पैरेलल कनेक्ट हैं, जब पैरेलल कनेक्ट हैं तो इनकी इक्वेशन डिफरेंट आती है। टोटल करंट फाइंड करना है, करंट इन ईच रेजिस्टेंस यानी I one, I two, I three find करना है। सबसे पहले हम जो है इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालेंगे। नंबर वन करते हैं इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस यानी R E, one upon R E will be equals to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. यहाँ लिख लेती हूँ मैं वन, ठीक है। ये हम निकालेंगे, सबसे पहले ये फाइंड करेंगे आर ई। चाहे तो आप यहाँ पे हेडिंग डाल सकते हैं फाइंड इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस करके, वैसे ज़रूरत नहीं होती न्यूमेरिकल के अंदर। इसमें हम सब्सटीट्यूट करते हैं, इससे हमारे पास आर ई निकल आएगी। वन अपॉन are one कितनी है हमारे पास, देखें ये मैंने इनको रेसिप्रोकल क्यों लिखा है, क्योंकि ये जब रेजिस्टेंस जो होती हैं पैरेलल कनेक्ट होती हैं तो वो रेसिप्रोकल होता है उनका।
जब हम ये सर्किट करेंगे आपको उसमें बहुत ईजी समझ में आ जाएगा। वन अपॉन are one कितना है हमारे पास, फोर है, are to कितना है हमारे पास सिक्स, और आर थ्री है ट्वेल्व। अब ये फोर सिक्स और ट्वेल्व इन तीनों का हम यहाँ पे मल्टीपल्स निकाल लेते हैं। टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, नीचे आ जाएगा हमारे पास twelve. One upon R E will be equals to, अब यहाँ पे जो है ट्वेल्व है, इस फोर से ट्वेल्व को डिवाइड करें, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, थ्री को वन से मल्टीप्लाई करा थ्री आ गया। इस ट्वेल्व को सिक्स से डिवाइड करा, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, टू को वन से मल्टीप्लाई करा, टू वन ज़ा टू आ गया। ट्वेल्व को ट्वेल्व से डिवाइड करा वन आ गया, वन को वन से मल्टीप्लाई करा वन आ गया। थ्री में टू प्लस करें वन प्लस करें कितना हो जाएगा, सिक्स आ जाएगा। Six upon twelve, six one ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, वन अपॉन टू आ गया। वन अपॉन आर ई हमारे पास आ गया वन अपॉन टू। तो ये तो वन अपॉन आर ई है, हमें तो आर ई चाहिए, तो हम इसको इन्वर्स कर देंगे, इसको भी इन्वर्स कर देंगे। R E is equals to two ohms. ये हमारा पहला जो पार्ट है वो सॉल्व हो गया, ठीक है। हमने पहला पार्ट निकाल लिया, रेजिस्टेंस निकाल ली। इसके बाद हमें निकालना है टोटल करंट, नंबर टू डालते हैं हम। टोटल करंट, करंट किसके बराबर होता है, I is equals to V upon R. Current बराबर होता है वोल्टेज डिवाइडेड बाय या E M F divided by R के। तो हम यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर देते हैं। वी कितना है हमारे पास, वी है हमारे पास सिक्स, और रेजिस्टेंस टोटल जो निकला है वो लिखेंगे, आर ई लिखेंगे इसके अंदर, ठीक है। आर ई लिख दीजिए टू ओम्स, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री एम्पियर। तो टोटल करंट हमारे पास कितना निकल आया, थ्री एम्पियर, ठीक है। थ्री एम्पियर हमारे पास टोटल करंट निकल आया। टोटल रेजिस्टेंस यानी इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस टू ओम निकल आई। ये दोनों चीज़ें निकल आई। अब हमारे पास थर्ड पॉइंट है, हमें करंट मालूम करना है ईच रेजिस्टेंस में। नेक्स्ट पेज पे करूँगी, इसमें इतनी स्पेस नहीं है। थर्ड पार्ट हमारे पास है करंट इन ईच रेजिस्टेंस हमें फाइंड करना है। तो हम सबसे पहले I one निकालेंगे। I one will be equals to I is equals to V upon R होता है ना हमारे पास, तो हम लिखेंगे I one is equals to V upon R one. First resistance लिखेंगे। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं ना, यहाँ पे हमें हेडिंग डालनी चाहिए current in R one, R one के अंदर हम निकालना है, ठीक है। तो I one equals to V upon R one हो जाएगा। I one is equals to V हमारे पास टोटल जो है तमाम सर्किट में जब हम पैरेलल कनेक्ट करते हैं तो वी जो होता है वोल्ट या पोटेंशियल डिफरेंस वो सेम रहता है सब में, करंट हर एक में चेंज होता है। तो वी की जगह आएगा सिक्स वोल्ट और आर वन हमें कितना गिवन है, आर वन हमें गिवन है फोर। इनको आपस में डिवाइड कर देते हैं हम, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू टू ज़ा फोर हमारे पास आ जाएगा। और थ्री को टू से डिवाइड करें तो क्या आ जाएगा हमारे पास, थ्री को टू से डिवाइड करते हैं तो हमारे पास आ जाएगा वन पॉइंट फाइव एम्पियर हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये हो गया हमारा one point five ampere resistance number one में। फिर हम लिखते हैं current in R two. अब are to निकाल में निकालना है करंट, तो हम लिखते हैं I two will be equals to V upon R two. I two हमारे पास आ जाएगा, वी हमारे पास वही है सिक्स वोल्ट और are to कितना है हमारे पास जो गिवन है, are to हमारे पास सिक्स, सिक्स को सिक्स से काट देते हैं, हमारे पास आ जाएगा वन एम्पेयर। ये आ गया हमारा करंट इन सेकेंड रेजिस्टेंस। उसके बाद हम देखते हैं current in R three third resistance में, I three will be equals to V upon R three लिखते हैं। I three will be equals to voltage हमारा सब में सेम है सिक्स है, आर थ्री कितने थी हमारी गिवन ट्वेल्व थी, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, वन अपॉन टू आ गई, वन को टू से डिवाइड करेंगे हमारे पास आ जाएगा point five, point five ampere. सवाल आसान सा है, थोड़ा सा समझ के करने का है, लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके ऊपर आप खास तवज्जो दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, a two twenty volt circuit is used to power two one twenty watt and eighty watt light bulb. ठीक है, एक सर्किट है जिसमें टू ट्वेंटी वोल्ट का वोल्ट पोटेंशियल डिफरेंस है, उसमें दो लाइट के बल्ब लगे हुए, एक की पावर है वन ट्वेंटी what और एक की पावर है eighty watt. Which bulb has greater resistance, इन दोनों में से कौन सा बल्ब है जिसकी ग्रेटर रेजिस्टेंस होगी, and which one has higher current, और किस में करंट ज़्यादा होगा। मुश्किल नहीं है, क्वेश्चन आसान है, लेकिन थोड़ा सा लेंथी है, ये समझ के करने का है कि हमने किस तरह करना है। सबसे पहले हम लिख लेते हैं हमें क्या गिवन है। हमें पावर ऑफ वन बल्ब है वो कितनी है, वन ट्वेंटी what है। आप चाहें तो इसमें यहाँ मेंशन कर सकते हैं पावर ऑफ वन बल्ब करके या first bulb. Power of second bulb है हमारी एटी what. तो हमें रेजिस्टेंस यानी कि पहले वाले बल्ब में रेजिस्टेंस भी फाइंड करनी है और सेकंड वाले बल्ब की रेजिस्टेंस भी फाइंड करनी है। इसी तरह फर्स्ट वाले बल्ब का हमें करंट भी I one भी फाइंड करना है और सेकंड वाले का यानी आई टू भी करंट फाइंड करना है। इनकी ये सब चीज़ें हमें फाइंड करनी है। पावर की इक्वेशन क्या होती है, power is equals to V square upon R होता है। <clears throat> We square upon are, ये we to नहीं है, वी पे स्क्वायर है कि हम पढ़ के आए हैं पावर की वैल्यू। तो P will be equals to V square upon R. हम लिखते हैं P one will be equals to V square upon R one के। ठीक है, हमें फाइंड करनी है आर वन। आर वन को इधर ले जाएं, क्या हो जाएगा, V square upon P one हो जाएगा। अब वी की जगह पे वैल्यू सब्सटीट्यूट करें, वी की वैल्यू कितनी है हमारे पास, डेटा में लिखना मैं भूल गई, इसका डेटा में वी की वैल्यू भी हमें गिवन है तो मैं डेटा में ऐड कर लेती हूँ वी की वैल्यू। We हमारे पास कितना है, टू ट्वेंटी वोल्ट है, सही है, ये बाय मिस्टेक में से रह गया लिखने से। वोल्ट हमारे पास है टू ट्वेंटी वोल्ट। अब यहाँ पे हम we square की जगह पे टू ट्वेंटी का आप चाहे स्क्वायर डाल दें चाहे इसको टू टाइम लिख दें, दोनों तरह आप कर सकते हैं, अपनी मर्जी पर है। पी वन कितना था हमारे पास, वन ट्वेंटी। अब इसको सिंप्लीफाई कर लें, बहुत सारे तरीके से सिंप्लीफाई हो सकता है, काट के भी और मल्टीप्लाई करके डिवाइड करें तो हमारे पास इसका आंसर आ जाएगा। चलिए मैं आपको इसको सिंप्लीफाई करके दिखा देती हूँ। टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, two one ज़ा टू, टू वन ज़ा टू। अगर आपको इस तरह सिंप्लीफाई करना मुश्किल लगता है, आप पूरा मल्टीप्लाई करें और डिवाइड कर दें कैलकुलेटर से, ठीक है। टू थ्री ज़ा सिक्स, टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, ज़ीरो। तो हमारे पास one hundred and ten multiply by eleven करें और उसको थ्री से डिवाइड कर दें। वन हंड्रेड एंड टेन को आप जब इलेवन से मल्टीप्लाई करेंगे वन टू वन ज़ीरो आ जाएगा, और इसको थ्री से डिवाइड करेंगे तो आपके पास आ जाएगा four zero three point three three ohms. ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। हमने जो फर्स्ट जो वन ट्वेंटी what की पावर वाले बल्ब के अंदर कितनी रेजिस्टेंस होगी, four zero three four hundred and three point thirty three ohm. अब इसी से हम बहुत ईजी तरीके से इसका करंट भी मालूम कर लेते हैं। फर्स्ट बल्ब में कितना करंट होगा, I one will be equals to I is equals to V upon R one कर देंगे। जो आर वन हमने भी निकाला इसमें सब्सटीट्यूट कर देंगे। वी कितना है हमारे पास टोटल टू ट्वेंटी है और आर वन हमारा कितना निकला है four zero three point three three. Two twenty को four zero three point three three से आप कैलकुलेटर से डिवाइड करें, आपके पास आ जाएगा point five four five four ampere, ठीक है। तो ये हमारे पास इसका दूसरा पार्ट आ गया, सही। वन ट्वेंटी पावर के बल्ब की हमने रेजिस्टेंस भी निकाली और उस रेजिस्टेंस से ही हमने उसमें करंट भी निकाल दिया, ठीक है। फिर हम बाद में कंपेयर करेंगे। अब निकाल लेते हैं हम P two. P two will be equals to V square upon R two. तो हम पी टू निकालते हैं, नहीं अब हमें are to निकालना है ना, तो पी टू को इधर ले आते हैं, V square divided by P two. V की वैल्यू कितनी है, two twenty multiply by two twenty, square है इसलिए दो बार लिखा है। और पी टू की वैल्यू कितनी थी, एटी what थी, यहाँ एटी what लिख दिया, जीरो से जीरो काट दिया और इसको हम काट देते हैं, फोर टू ज़ा एट, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, ठीक है। ऊपर बच गया fifty five multiply by eleven, fifty five को इलेवन से मल्टीप्लाई करें आपके पास आ जाएगा six zero five, six zero five ohms, ठीक है। ये हमारा इसका आ गया, इसकी रेजिस्टेंस आ गई सेकंड बल्ब की। इसी रेजिस्टेंस से हम इस बल्ब के अंदर जितना करंट है वो निकाल लेंगे। I two will be equals to V upon R two. अच्छा ये बात आप देख लीजिए, पावर जो होता है वो किसके बराबर होता है, we square upon are के बराबर होता है। ये स्क्वायर है वी पे, ठीक, ये इसकी क्योंकि पावर हमें दी हुई है जब हमने ये वाली लगाई है, लेकिन जब हम करंट और वोल्टेज और रेजिस्टेंस का कर रहे होते हैं तो उसमें स्क्वायर नहीं होता, V is equals to I R होता है या I is equals to V upon R होता है। ये सब आपने चैप्टर में बहुत अच्छे से समझा हुआ है। वैल्यू सब्सटीट्यूट करें, वी की जगह पे क्या आ जाएगा टू ट्वेंटी, are to जो हमने निकाला है वो लिख देते हैं हम, सिक्स फिफ्टी नीचे लिख देते हैं, इन दोनों को डिवाइड कर देते हैं, हमारे पास आंसर आ जाता है point three six four ohms. अच्छा अब हमें क्वेश्चन ये नहीं कहा था कि सिर्फ फाइंड करनी है, उन्होंने कहा था आपने ये बताना है कि इन दोनों में से कौन से बल्ब में वन ट्वेंटी what वाले में या एटी what वाले में किस में रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा और किस में करंट ज़्यादा होगा। तो आप देख लें, कंपेयर कर लें, आर वन कितना निकला था फोर ज़ीरो थ्री और are to कितना निकला था सिक्स ज़ीरो फाइव। कौन सा ज़्यादा है, are to ज़्यादा है। Are to का कितना वॉट था, एटी what. Eighty watt के बल्ब में रेजिस्टेंस ज़्यादा है, ठीक है। तो हम आंसर लिखते हैं, इसका हमें आंसर ही असल है लिखने का। The resistance in is greater is greater in eighty watt bulb, ठीक है। रेजिस्टेंस किस में ग्रेटर है, आपने देख लिया are to में ग्रेटर है जिसकी एटी what थी, सिक्स ज़ीरो फाइव है, ठीक है, ये हमने लिखा। एंड उन्होंने हमसे पूछा था करंट किस में ज़्यादा है, करंट करंट देख लें, I one ये रहा point five four five four और are to कितना है हमारे पास पॉइंट थ्री सिक्स फोर। कौन सा ज़्यादा है करंट? करंट हमारा I one में ज़्यादा है, तो हम लिखेंगे the current is greater in power of one twenty, ठीक है। वन ट्वेंटी what what वाले के अंदर जो होगा उसके अंदर करंट ज़्यादा फ्लो होगा और रेजिस्टेंस किस में ज़्यादा होगी, एटी what वाले में। And current is greater in one twenty watt bulb, ठीक है। वो बल्ब जिसकी वन ट्वेंटी what power थी उसके अंदर करंट ज़्यादा होगा और रेजिस्टेंस कम होगी, और जिसकी एटी what power थी बल्ब की उसमें रेजिस्टेंस ज़्यादा होगी, करंट कम होगा। यही हमारा असल में इसका आंसर था, ठीक है, यही हमसे पूछा था। और मैं आपके तमाम क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। इंशाअल्लाह ताला अगर मैं देखूंगी, अगर इसके वर्क एग्जांपल मुश्किल होंगे तो मैं आपको करवा दूंगी, अगर इजी होंगे तो फिर नहीं करवाऊंगी। और मैंने इसी वजह से आपको प्रीवियस की जो है वर्क एग्जांपल नहीं कराई क्योंकि वो इजी थे, बिल्कुल बहुत ईजी से सिर्फ देखकर ही समझ में आ रहे थे। आप मुझे ज़रूर इन्फॉर्म करें अगर आप चाहते हैं कि मैं वो आपको करवाऊँ प्रीवियस चैप्टर के वर्क एग्जाम्पल, ठीक है। उम्मीद करती हूँ आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रही होगी। अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किया करें, शेयर करें और सब्सक्राइब कर लें अगर आप फर्स्ट टाइम चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो। अल्लाह हाफिज़।